और आलोक अवस्थी हमारे साथ प्रवक्ता बीजेपी जुड़े हुए, साथ ही साथ कांग्रेस से सुधा मिश्रा प्रवक्ता कांग्रेस हमारे साथ जुड़े। सबसे पहले कांग्रेस का रुख करना चाहेंगे कि जिस तरह से छत्तीसगढ़ की अगर बात की जाए, वहां पर भी आ, करीब करीब कांटे की टक्कर कह लीजिए, या अगर पोल ऑफ पोल्स को देखा जाए तो बीजेपी जो वो उनतालीस सीटों के आसपास नजर आई। कैसे देखते हैं इसको? कांग्रेस का पहला रिएक्शन इस पूरे एग्जिट पोल को लेकर।
जी, आप हमें चार राज्यों में दिखा रहे हैं और मेरा कहना है कि हम पांचों राज्यों में आ रहे हैं।
हम्म
तो आशीष जी, देशवासियों की इस रुझान को आप देख के बात तो कह सकते हैं कि झूठ के पांव बहुत दिन तक चलते नहीं है। ये कहावत यहाँ पे चरितार्थ होती है क्योंकि जनता जब नस नस को समझने लगती है और चीजें बेहतरी की तरफ नहीं हो रही होती हैं तो सब्जबाग का जो चमत्कारी रूप होता है ना, वो ढलने लगता है।
हम्म
तो यहाँ पे जो चमत्कार टाइप के लोग चीजों को कह रहे थे और कराने की कोशिश कर रहे थे, जनता उनको उनकी असलियत से रूबरू हो गई है।
हम्म
और जो ये
राजस्थान में राजस्थान में क्या हुआ?
राजस्थान में अभी तीन तारीख का वेट जो दिख रहा है, मुझे मालूम है जो दिख रहा है।
वहां पर वा, वहां पर आपका वेट करना और यहां पर आप कह रहे हैं कि जनता जान गई।
नहीं नहीं, देखिए राजस्थान में जो दो चीजें हैं जो आप दिखा रहे हैं, हम इसको इनकार भी नहीं कर रहे हैं लेकिन पूर्णतः मान भी नहीं रहे हैं, क्योंकि जो आप कांग्रेस की सीटें कहीं भी किसी राज्य में दिखा रहे हैं, हमारा पूर्णतः अनुमान है कि इससे हम आगे होने वाले हैं।
हम्म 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 हम्म
क्योंकि आप जानते हैं जिस तरह से दो दिन से समाचारों में और एक दिन समाचार के चैनलों में जो चीजें चल रही हैं, अगर भाजपा जीत रही होती तो अब तक तो नगाड़े बज रहे होते, क्योंकि एग्जिट पोल के जो नतीजे आ रहे हैं और नतीजों से जो कुछ समझ में आ रहा है उससे ढोल की आवाज चली ही नहीं, मतलब ढोल बजी ही नहीं।
हम्म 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 हम्म
ये कहीं ना कहीं इशारा करता है कि जो तथाकथित गोदी में बैठी हुई मीडिया थी, सबको नहीं कह रही हूं मैं, क्योंकि ऐसे बहुत से लोग हैं जो हमारी आवाज बनते हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रही हूँ, क्योंकि अगर आप बड़ाई करने लगे मातृसत्ता की तो आप समझ लो कि कुछ ना कुछ दिक्कत है।
हम्म हम्म
तो उस दिक्कत को आ, सामने रखते हुए मैंने बात की, जो लोग ऐसा करते हैं, जो नहीं करते हैं वो जाहिर सी बात है पत्रकारिता चौथा स्तंभ है और वो हमेशा बनी रहेगी। किसका कितना परसेंटाइल है मैंने उसकी बात की।
हम्म
तो जिस तरह से जो तथाकथित गोदी मीडिया है, जिसको गोदी मीडिया क्यों कहा गया आप सब जानते हैं, मुझे बताने की जरूरत नहीं है।
हम्म नहीं नहीं, आप देखिए मैडम, वो सब अलग चीजें, वो आपकी अपनी व्यक्तिगत चीजें हैं।
मैं बता मैं मैं बता रही हूँ, बता मैं
अब मैं चाहूंगा कि आप इस पे एग्जिट पोल पर बातचीत करिए, राजस्थान की बातचीत करिए, छत्तीसगढ़ की बातचीत करिए। अगर छत्तीसगढ़ के लिए आप खुश हो रही हैं तो राजस्थान के लिए भी आप कुछ कहिए।
नहीं नहीं मैं कह तो रही हूँ कि हमें पूरी उम्मीद है कि एग्जिट पोल में जो संख्या आ रही है उससे हम बहुत आगे जाएंगे।
हम्म
हम कह तो रहे हैं, हमने कहा इनकार किया, हम तो कह रहे हैं कि जो चीजें दिख रही हैं, क्योंकि हो सकता है कि कांग्रेस को राजस्थान में जो दिखाने की कोशिश हो रही है, क्योंकि राजस्थान में जिस तरह से, मध्य प्रदेश में जिस तरह से केंद्र का जो संगठन है भाजपा का, वो जिस तरह से अपने आप को प्रेजेंट कर रहा था, जो चीजों को दिखाने की कोशिश कर रहा था, नॉमिनेशन से लेके प्रचार से लेके जिस तरह से चीजें हो रही थी, वो कहीं ना कहीं उनके अंदर की घबराहट को दिखाती हैं।
हम्म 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 हम्म
इसीलिए मैं कह रही हूँ कि जो राजस्थान में चीजें दिख रही हैं उससे हम बहुत आगे जाने वाले हैं और बहुत दिन नहीं है आशीष जी।
हम्म आलोक जी क्या कहेंगे एग्जिट पोल को लेकर? घबराहट हो रही है क्या? कांग्रेस तो कह रही है आपको घबराहट हो रही है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक काडर बेस्ड पार्टी है और उसका नेता नरेंद्र मोदी एक गरीब का बेटा है और देश को उसके नेतृत्व में देश सुरक्षित है और लगातार गरीब कल्याण की योजनाओं से हम जनता के बीच में गए हैं।
हम्म हम्म
मैं इतना तो दावे के साथ कह सकता हूं कि जो हमारा काडर है, जो पन्ना प्रमुख की जो भारतीय जनता पार्टी बात कहती है और हमारे पास जो बूथ प्रबंधन की जो रिपोर्टें हैं उसके आधार पर हम तीनों स्टेट में भारी बहुमत से आएंगे।
हम्म हम्म
जहाँ तक कि मध्य प्रदेश की बात है और राजस्थान की बात है, यहाँ तो जो ट्रेंड है उसके हिसाब से दो तिहाई बहुमत की बात आ रही है कि हम जीतेंगे और छत्तीसगढ़ में आपको चौंकाने वाले नतीजे आएंगे, यह मैं आपको कहना चाहता हूँ।
हम्म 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 हम्म
क्योंकि जिस तरीके से चुनाव लड़ा गया है और भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व हो, स्टेट का हमारा लीडरशिप हो, लगातार जो है जनता के बीच में जनता के हित में काम करता रहा है।
हम्म हम्म
मैं कांग्रेस को आज के दिन में बहुत बड़ा भला बुरा नहीं कहना चाहता हूं, लेकिन क्या कांग्रेस के अंदर फूट नहीं थी क्या?
हम्म हम्म
राजस्थान में उसके नेता लड़ रहे थे, छत्तीसगढ़ में उसके नेता आपस में लड़ रहे थे, मध्य प्रदेश में तो वहाँ पर मिस्टर बंटाधार और करप्शन नाथ का जो है आपस में जो झगड़ा चल रहा था वो सबने देखा है। साथ ही गांधी परिवार वहाँ पे कुछ भी हस्तक्षेप नहीं कर पा रहा है, किसी भी स्टेट में गांधी परिवार नगण्य हो गया है। राहुल गांधी की सभाएं बहुत कम से कम कराई गई हैं। हम लोग लगातार जनता के बीच में रहने के कारण और जनता का जो भरोसा हम पर हमारे साथ में है। पिछली बार आपको देख देखना चाहिए कि पिछली बार हम पांचों स्टेट हार गए थे, जिन पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं, हम हम नहीं जीत पाए थे। लेकिन हम इस बार तीन स्टेट में तो बहुमत से आ रहे हैं और बाकी हमारा तेलंगाना में भी प्रदर्शन इस बार अच्छा होने वाला है और एन डी ए की सरकार जो है वह <clears throat> Mizoram में भी बनेगी। मेरा इतना ही कहना है।
ठीक है, प्रोफेसर धर्मेंद्र यादव प्रवक्ता एस पी भी हमारे साथ जुड़े हैं, साथ ही साथ अरविंद जयतिलक वरिष्ठ पत्रकार भी हमारे साथ जुड़े हैं। आप दोनों का भी बेहद बहुत बहुत स्वागत है आपका। सबसे पहले धर्मेंद्र यादव जी आपका रुख करेंगे, कैसे इस पूरे एग्जिट पोल को देख रहे हैं? पहला रिएक्शन समाजवादी पार्टी की तरफ से।
आशीष जी, सबसे पहले तो आलोक जी ने जो बात खत्म करी मैं वहां से बात करना चाहूंगा, उसके बाद एक पोल पे आता हूं।
हम्म
इन्होंने कहा कि हम पिछली बार पांच राज्यों के चुनाव हार गए थे, लेकिन लूट करके लोकतंत्र को लुटाई करके सरकार बना लिए थे।
हम्म
ये बात नहीं बता रहे हैं कि हम लूटते भी हैं, लोकतंत्र को लूटने का भी काम करते हैं।
हम्म हम्म
रही बात जो आपकी एग्जिट पोल की है, एग्जिट पोल में भारतीय जनता पार्टी बुरी तरह से पांचों स्टेट हारेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। उसका मैं कारण बताता हूं आपको।
हम्म हम्म
मिजोरम में जिस प्रधानमंत्री के वीर गाथा को गा रहे थे, उसी प्रधानमंत्री ने मिजोरम में एक दौरा नहीं किया क्योंकि वहां पे बेटियों को निर्वस्त्र किया गया था और उस पर भारतीय जनता पार्टी के बड़े से बड़े नेता से लेकर के छोटे से छोटे नेता तक किसी की जबान नहीं खुली थी।
हम्म
जिस देश की बेटियां निर्वस्त्र हो जाए उस देश के प्रधानमंत्री को शर्मिंदा भी होना चाहिए और मुझे लगता है नैतिकता के आधार पर प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा भी दे देना चाहिए। दूसरी बात है जो कह रहे हैं कि भारत सुरक्षित हाथों में है, चाइना पर एक शब्द ना बोले वाले प्रधानमंत्री अपनी छाती चौड़ा करके दिखाते हैं कि हमारी छाती छप्पन इंच की है। आलोक अवस्थी जी को शायद नहीं दिखाई देता है कि चाइना जो हमारी जमीन कब्जा करके बैठा हुआ है उस पर देश के प्रधानमंत्री को बोलना चाहिए और भारतीय जनता पार्टी को बोलना चाहिए, और हम लोग लगातार बोल रहे हैं क्योंकि देश की जमीन, सुन लीजिए, आप सुन लीजिए मेरी बात,
आशीष जी,
आएंगे सर, आपके पास आएंगे।
देश की देश की सीमाओं की सुरक्षा की जिम्मेदारी सरकार की है।
हम्म
अगर सरकार नहीं कर पा रही तो बताए, फिर विपक्ष करेगा।
हम्म हम्म
अब मैं आता हूं आपके एग्जिट पोल पे।
हम्म
ये जो मिजोरम का मैंने बताया, मिजोरम जा नहीं पाए।
हम्म
उसके बाद छत्तीसगढ़ में इनके पास कुछ नहीं बचा हुआ है।
हम्म
रही बात आपके राजस्थान और मध्य प्रदेश की, दो प्रदेश ऐसे थे जिसमें भारतीय जनता पार्टी के पास नेतृत्व ही नहीं है।
हम्म
आप भारतीय जनता पार्टी दस सालों से इस क्राइसिस में आ गई कि इसके पास नेतृत्व ही नहीं है। राजस्थान में इनके पास कोई नहीं था जिसको प्रधान मुख्यमंत्री का चेहरा बना सके।
लेकिन वहां के लेकिन वहां के वहां के पोल ऑफ पोल्स तो कुछ और ही बयां कर रहे हैं ना सर।
मध्य प्रदेश में सुन लीजिए, मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह नहीं, वो वो आप आप एक एक की बात कर रहे हैं, बहुत सारे एग्जिट पोल आ रहे हैं। एक्सिस जो आपका है उसके अलग पोल आ रहे हैं, दूसरे का अलग आ रहा है, तो मिक्स आ रहे हैं उसमें।
मतलब जहां आपको लग रहा है कि इंडिया गठबंधन वाले कह लीजिए या उनकी जो लोग हैं, जो पार्टियां हैं इंडिया गठबंधन में, वो आगे नजर आ रही, वो वहां के एग्जिट पोल आपको ठीक लग रहे हैं, ये आप कह रहे हैं?
नहीं नहीं बिल्कुल, आप आप देखिए ऐसा है कि एग्जिट पोल तो एग्जिट पोल होता है, किस किस एग्जिट पोल का क्या सैंपल साइज है उसको देखना पड़ेगा, कहाँ से लिया गया उसको देखना पड़ेगा।
हाँ। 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 हाँ।
मध्य प्रदेश में जो आप अच्छा दिखाने का प्रयास कर रही हैं बहुत सारे एग्जिट पोल्स, उसमें मैं बताता हूं मैं, मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की हालत जो उत्तर प्रदेश से
हाँ। अच्छा नहीं दिखा रहे सर, वहां कांटे की टक्कर है और अपनी तरफ से नहीं दिखाते ये आप ये आप क्लियर कर लीजिएगा पहले।
तो हाँ मैं मैं आपसे बता रहा हूँ ना, मैं मैं जैसे जो एग्जिट पोल होता है वो सैंपल साइज पे डिपेंड करता है, किस तरह के वोटर को सम्मिलित किया गया उस पर डिपेंड करता है, किस किस एरिया का आपने सर्वे किया उस पर डिपेंड करता है।
हाँ। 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 हम्म
क्योंकि जो प्रदेश का चुनाव होता है बहुत सारे फैक्टर्स पे होता है। जैसे मैं मध्य प्रदेश का बता दूं, मध्य प्रदेश में जो यू पी से लगा हुआ क्षेत्र है, भारतीय जनता पार्टी वहां बुरी तरह से हार रही है।
हम्म हम्म
लेकिन मैंने दो तीन सर्वे में देखा कि वहां पे भारतीय जनता पार्टी को मार्जिन में दिखाया गया है, जबकि मैं उसके ग्राउंड रिपोर्ट को जानता हूं कि भारतीय जनता पार्टी बुंदेलखंड का एरिया हो गया, आपका बघेलखंड का एरिया हो गया, चंबल का एरिया हो गया, जो उत्तर प्रदेश से
हम्म हम्म
आशीष जी
लगे हुए एरिया है, वहां पे बुरी तरह से हार रही, वहां से बहुत बुरी तरह से हार रही है।
जी ठीक है। आलोक जी, आलोक जी जल्दी से जवाब दीजिए, फिर अब अरविंद जी का रुख करेंगे।
देखिए, आशीष जी, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता जो बैठे हैं एक बार भी अपने नेता के बारे में कुछ नहीं बता पाए हैं।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी का पहाड़ा गा रहे हैं। खुद की हैसियत उत्तर प्रदेश के अंदर तीन लोकसभा सीटों पे केंद्रित है और अन्य राज्यों में कहीं पे इनका खाता नहीं है।
हम्म
अपनी हैसियत देख करके बात करनी चाहिए।
हम्म
जहां तक इंडिया अलायंस के ये सदस्य बने हुए थे, हमने देखा है किस तरीके से नेता को चिरकुट कहा गया, किस तरीके से इनकी पार्टी से मंद बुद्धि और पागल तक राहुल गांधी को कहा गया, किस तरीके से छुटभैया नेता तक कहा गया है। ये सारी बातें देखी हैं। लेकिन गाना क्या गा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी। अरे आपका आपका क्या योगदान है इन पांच स्टेटों के अंदर? भारतीय जनता पार्टी तो एक राष्ट्रीय दल है, हर स्टेट के अंदर काम कर रही है और उसका एक कैडर है।
धर्मेंद्र जी क्या योगदान है, जल्दी से
समाजवादी पार्टी क्या हैसियत है?
क्या योगदान है? एक तरफ तो आप गठबंधन का विरोध करते हैं, दूसरी तरफ एग्जिट पोल।
समाजवादी पार्टी की हैसियत कांग्रेस ने दिखा दी थी कि बैठा के रखा था रात बारह या दो बजे तक, उसके बाद अंगूठा दिखा दिया।
ठीक है आलोक जी जवाब ले लेते, आलोक जी जवाब ले लेते हैं। धर्मेंद्र जी क्या योगदान है आपका?
चलिए ठीक है, धर्मेंद्र जी के पास शायद आवाज नहीं जा रही है और आप अरविंद जयतिलक जी का रुख करना चाहेंगे, वरिष्ठ पत्रकार है हमारे साथ। सर, जरा इस पूरे महा एग्जिट पोल को आप अपने नजरिए से अगर देख रहे हैं, कैसे देख रहे हैं, क्या क्या ये जो महा एग्जिट पोल है चेंजेस उसमें होंगे या एग्जैक्टली ये थोड़े बहुत ऊपर नीचे हो सकते हैं?
आवाज जाएगी भी नहीं।
आशीष जी देखिए, बहुत ही साइंटिफिक तरीके से जो सर्वे एजेंसियां हैं बड़ी कड़ी मेहनत के बाद, मशक्कत के बाद जो है वो अपना आंकड़ा जारी की है, तो स्वाभाविक रूप से इसे यूं ही खारिज नहीं किया जा सकता है, क्योंकि जिस टीम भाव से जो है जमीन पर ये सर्वे एजेंसियां पड़ताल करती हैं तो स्वाभाविक रूप से वो कहीं ना कहीं वो पूरी तरह से साइंटिफिक होता है।
जी। हम्म हम्म
एक दौर था जब हम लोग उसको लेकर के सवाल खड़ा करते थे, लेकिन आज आज की तारीख में जो है काफी उसमें कुछ परिवर्तन हुआ है और अब अंतर भी होता है तो बहुत मार्जिन ही होता है, लेकिन कहीं कहीं बहुत बड़ा हो जाता है।
जी। हम्म हम्म
जैसे बंगाल चुनाव को लेकर के जो सर्वे दिखाया गया था उसमें काफी कुछ जो है गलत हुआ था, लेकिन जिस तरह से तमाम सर्वे एजेंसियां दिखा रही है कि मध्य प्रदेश में या राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी की बढ़त है, तो स्वाभाविक रूप से सभी जो है ये जैसे बार बार जो है समाजवादी पार्टी के मित्र जो कह दे रहे हैं कि ये दिखाया जा रहा है दिखाया जा रहा है, ये दिखाया नहीं जा रहा है, वो जिस तरह से सर्वे के जो आंकड़े आए हैं उसको जो है सामने रखा जा रहा है।
हम्म
दूसरी बात, मुझे लगता है कि किसी भी पार्टी के प्रवक्ता को भूगोल का तो भारत के बारे में जानकारी होनी चाहिए। मणिपुर की घटना को मिजोरम से मुझे लगता है कि नहीं जोड़ा जाना चाहिए, तो इस चीज का भी ध्यान रखना चाहिए।
हम्म
हाँ, दूसरी चीज जो इसमें जो एग्जिट पोल का जो सबसे अहम पहलू है वह यह है कि देखिए, जैसे कि राजस्थान में माना जा रहा था कि जिस तरह से कांग्रेस के बीच सिरफुटौवल है, सचिन पायलट को किस तरह से मुख्यमंत्री गद्दार कहे, पूरी तरह से उनको नेपथ्य में ढकेलने की कोशिश किए, किस तरह वहां अजय माकन आते हैं फिर वहां समझौता कराते हैं, इसके बावजूद भी किस तरह गहलोत जो है दबाव बनाने की कोशिश किए, स्वाभाविक रूप से कहीं ना कहीं जो है कांग्रेस के खिलाफ गया।
हम्म
और जिस तरह भारतीय जनता पार्टी ने राजस्थान में कानून व्यवस्था का मसला उठाया, फिर पेपर लीक का मसला उठाया, फिर वो जो है धार्मिक जो मसले जो थे, जो हत्या जो कन्हैया लाल की हुई थी उसको लेकर के जिस तरह से, तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी जो है वहां बढ़त बनाती हुई दिखी।
हम्म
हाँ, यह अलग बात है कि अगर मान लीजिए कि जब मतगणना शुरू होगा तो हो सकता है कि उसमें कुछ फेरबदल हो सकता है, लेकिन जिस तरह मेवाड़ में देखिए, हड़ौती में देखिए या मारवाड़ में देखिए, भारतीय जनता पार्टी को काफी बढ़त सारे जो चैनल हैं दिखा रहे हैं।
हम्म
हाँ, शेखावटी इलाके में जरूर जो है कांग्रेस को बढ़त होती हुई दिख रही है, लेकिन कुल मिलाकर के अगर कई जो है सर्वे अगर बढ़त दिखा रहे तो स्वाभाविक रूप से वो विश्वसनीयता के निकट है।
हम्म हम्म यू पी के नजरिए से सर इसको कैसे देखें?
मध्य प्रदेश में देख
अगर इसको थोड़ा सा ही जवाब दीजिएगा कि यू पी के नजरिए से अगर इसको देखा जाए तो कैसे इसको पुट ऑन किया जाएगा?
नहीं, स्वाभाविक रूप से उत्तर प्रदेश के नजरिए से ये काफी महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश से लगा हुआ राजस्थान की राजनीति का जो है काफी कुछ असर उत्तर प्रदेश भी पड़ता है, क्योंकि एक जाति समीकरण चाहे वो जाटों का हो, गुर्जरों का हो, कहीं ना कहीं जो है उत्तर प्रदेश में भी जो है उसका प्रभाव पड़ता हुआ दिखता है। और जिस तरह मुख्यमंत्री जी वहां जा करके तमाम क्षेत्रों में जो अपनी बात को रखे हैं, कानून व्यवस्था के मसले को उठाए हैं, तो कहीं ना कहीं जो है अगर वहां भारतीय जनता पार्टी जीतती है तो यहाँ पर भी मुख्यमंत्री जी या उनकी पार्टी का जो है हौसला जो है बुलंद होगा। और और कहीं ना कहीं जो विपक्षी जो समाजवादी पार्टी है, कार्डर बेस्ड पार्टी वह भी है, उसके भी कहीं ना कहीं जो अपना एक जनाधार है उत्तर प्रदेश में, उसके लिए जो कहीं ना कहीं जो है वो वो थोड़ा बैक में जाना उसको पड़ सकता है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी चाहे इसका नजरिया या जो उसका अपना चरित्र है वो वो स्वाभाविक रूप से जो है उसको लाभ या भुनाने की कोशिश करेगी। या दो हज़ार चौबीस का, हालांकि मैं तो नहीं मानता हूं इसको लिटमस टेस्ट कहा जाए, इसलिए कि दो हज़ार अठारह में भी पांच राज्यों के हुआ था, लेकिन वो लिटमस टेस्ट साबित नहीं हुआ। तो अब राज्यों में अब अब, अब मजेदार बात यह है जी कि हम, हाँ,
सुधा जी सुधा जी अरविंद जी कह रहे हैं कि इसको लिटमस टेस्ट की तरह मत देखिए, ये एक छोटा सा बस ऐसी चुनाव समझ लीजिए। सही कह रहा हूं अरविंद जी?
बिल्कुल बिल्कुल, इसलिए मैं कह रहा हूं
जवाब ले लेते हैं। सुधा जी बताइए, आएंगे अरविंद जी आपके पास।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
बड़े वरिष्ठ हमारे पत्रकार हैं, लेकिन कभी कभी बहुत तकलीफ हो जाती है। आपने पूरी बातों में भाजपा कहाँ बढ़त बना रही है इसकी तो लेखा जोखा दे दिया, लेकिन कांग्रेस कहाँ बढ़त बना रही है इसकी उन्होंने बात ही नहीं की। तो जब ऐसी बातें पत्रकार करते हैं ना तो थोड़ी सी तकलीफ होती है। चलिए कोई बात नहीं, हम तो अपनी बात रखेंगे ही रखेंगे। अगर वरिष्ठ पत्रकारों को लगता है कि भाजपा की बात करनी है तो आप कर सकते हैं, लेकिन एग्जिट पोल की आप बात कर रहे थे, एग्जिट पोल के सही होने की बात कर रहे थे, उसके बावजूद आप सिर्फ भाजपा की बात कर रहे थे, तो दोनों बातों में कैसे आप क्लियर करेंगे खुद को? क्योंकि एग्जिट पोल जो कह रहा है उसकी पूरी बात आपने की ही नहीं। आपने जितनी बात की उसमें मात्र भाजपा यहाँ फायदे में है, भाजपा यहाँ फायदे में है, कांग्रेस को यहाँ नुकसान है, ये आपने एक बार भी ये बात नहीं की कि कांग्रेस कहाँ कहाँ आगे से चल रही, आगे बढ़ रही है। इस बीच में क्योंकि आप राजनीतिक रूप से हम कोई इसी ऐसे व्यक्ति की बात सुनते हैं जो वरिष्ठ पत्रकार हो, तो उसके भी कुछ अपने फर्ज होते हैं। मध्य प्रदेश के बालाघाट में कलेक्टर निलंबित क्यों किया गया, ये बड़ा वाजिब प्रश्न एक पत्रकार के लिए होना चाहिए कि आखिर केंद्र में सरकार जिसकी, उस राज्य में सरकार जिसकी, और उसके बावजूद ऐसी घटनाएं आ रही हैं, तो क्या हम ये नहीं कह सकते कि ये सरकार जानबूझ के राजनीतिक और चुनाव की शुद्धता को कहीं ना कहीं धूमिल करने का प्रयास कर रही है? क्या ऐसे जीतना होता है? लोकतंत्र ऐसे ही होता है? ऐसे प्रश्नों के साथ हम जानते हैं कि हम सरकार में नहीं है केंद्र के, तो सारी संस्थाओं का ये इस्तेमाल करते हैं, कर रहे हैं, और उसका उदाहरण एक तो मालूम चल गया आशीष जी, वो हमें दिख गया। हमें अगर नहीं दिखा तो जहां नहीं दिखा है वहां पे क्या हो रहा होगा इसके बारे में कौन ये गारंटी देगा कि ऐसी घटनाएं और कहीं नहीं हुई होंगी?
आलोक जी, आलोक जी, आलोक जी, दुरुपयोग का आरोप लग रहा है आपको, आपके ऊपर।
सत्ता में तो यही है ना, सत्ता में यही है। आरोप नहीं, इसके पूरे पूरे साक्ष्य है। साक्ष्य के बाद निलंबन हुआ है।
निलंबन हुआ है।
हम्म
अगर निलंबन किसी का हुआ है इसका मतलब गलती वहां हुई है।
ठीक है, आपने जो आरोप लगाया उसमें, ठीक है, आपने जो आरोप लगाए हैं, आलोक जी आपके पास आएंगे, अरविंद जी कुछ कहना चाह रहे हैं उस पर, अरविंद जी का रुख कर लेते हैं।
गलती कैसे हुई?
अरविंद जी बोलिए।
हाँ आ, जी जी, सुधा बहन जो कह रही थी, देखिए अभी मैं छत्तीसगढ़ की बात करना बाकी था, तेलंगाना की बात करना बाकी था, मिजो की बात करना बाकी था।
हम्म
निसंदेह जो है जब इन राज्यों की हम बात करते तो आपको जो बढ़त मिल रही है उसकी चर्चा जरूर करते हैं। अभी केवल हम दो राज्यों की बात की है जो सर्वे सभी जो है कहीं ना कहीं बढ़त दिखा रहे हैं।
हम्म
नहीं नहीं, मेरा ऐतराज मेरा ऐतराज अरविंद जी अरविंद जी मेरा ऐतराज इस बात का कि आपने मिजोरम और मणिपुर की घटना को साथ जोड़ने के लिए मना किया कि नहीं जोड़ सकते।
बिल्कुल जो है छत्तीसगढ़ में आपको बढ़
तो मेरा प्रश्न है कि हर राज्य में दर्शकों सुनिए सुनिए मैं मेरा प्रश्न मेरा प्रश्न है कि जो प्रधानमंत्री हर राज्य के चुनाव में कई रैलियां कर लेते हैं, आखिर मिजोरम तक नहीं गए क्यों?
नहीं नहीं मैंने मैं मना नहीं किया,
ये प्रश्न बनता है ना। तो हम तो कहेंगे कि यही वजह है क्योंकि मणिपुर नहीं गए तो मिजोरम किस मुंह से जाते, ये दिक्कत है।
तो ये
तो आपको ये बात उठानी
हम्म
नहीं
चाहिए, ये हम सबका उद्देश्य है और ये हमारा फर्ज होता है लोकतंत्र में कि गलत चीजों को गलत कहने की सामर्थ्य और शक्ति हो।
हम्म हम्म
मैं कांग्रेस में हूँ, लेकिन सत्य देखने के लिए दो चक्षु हमारे पास है, उसके लिए पार्टी की तरफ होने की जरूरत नहीं होती है।
राजस्थान एक दो बातें आप मुझे मुझे लगता है सुधा जी एक दो बातें आप, चलिए ठीक है, आपने जिक्र किया मिजोरम का जिक्र किया, मणिपुर का जिक्र किया, एक दो बातें राजस्थान के लिए भी कह दीजिए, वहां पर भी कोई कानून व्यवस्था इतनी अच्छी नहीं है कि उसके लिए भी तारीफ की जाए।
बिल देखिए, मैं हमें सुनिए आशीष जी आशीष जी आशीष जी अगर मध्य प्रदेश की मैं चर्चा कर रही हूँ और राजस्थान में भी वही हो रहा है, तो केंद्र में बैठी हुई सरकार इस बात को कैसे कह सकती है?
हम्म हम्म हाँ, राजस्थान की जिम्मेदारी, राजस्थान की जिम्मेदारी अभी तक किसके किसके पास थी सुधा जी?
सुनिए सुनिए नहीं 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 सुनिए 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 आशीष जी सुनिए, जिस घटना, अरे मैं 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 मानती हूँ, जिस दिन से जिस दिन से जिस दिन से चुनाव आयोग की
नहीं, अभी तक आपने बोला, आपने कहा कि नहीं उठाना चाहिए, बढ़ चढ़ के बोलना चाहिए, सवाल पूछना चाहिए। सुधा जी, सुधा जी देखिए, इस तरह से डिबेट ना मैं करता हूं ना कर, करवाना चाहता हूं, सीधा समझिए आप।
आप अगर क्या राजस्थान,
सीधा सवाल मेरा यह है कि अगर आप मिजोरम और मणिपुर का जिक्र कर रही हैं तो राजस्थान में भी कानून व्यवस्था कोई बेहतर नहीं है, उसको लेकर क्यों नहीं आप बोलती?
ओके मैं ठीक है आशीष जी, मेरा प्रश्न है आपसे कि क्या राजस्थान इस भारत के मैप से अलग राज्य है क्या?
हम्म नहीं,
क्या केंद्र में, तो फिर अगर इस देश में सत्ताएं ऐसी चलाई जा रही हैं, हो सकता है केंद्र सरकार जानबूझ के हमारी सरकार को बदनाम करने का, मैंने कहा
राज्य की जिम्मेदारी, राज्य की जिम्मेदारी कैसी
आशीष जी, मैं मैं
हो सकता है कि
बात कर रही है सुधा जी आप?
थोड़ा सा स्पष्टीकरण
राज्य की जिम्मेदारी,
कैसी बात कर रहे हैं, कैसी आप बात कर रहे हैं,
कर देता हूं।
राज्य की
जिम्मेदारी
आप आपने इनको
जिम्मेदारी।
लेने से कौन भाग रहा है,
ठीक है आलोक जी, आलोक जी
बहुत मौका दे दिया है, दोबारा दोबारा दे दिया है
जिम्मेदारी लेने से कौन
जवाब दीजिए।
इनको।
भाग रहा है? नहीं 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 नहीं,
ठीक है सुधा जी, आलोक जी से जवाब लेते हैं।
आशीष जी,
आलोक जी जी, वो ये कह रही कि मिजोरम और मणिपुर में जो है उसका जिक्र वो करती हुई नजर आ रही हैं।
मैं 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 जवाब दे रहा हूं। देखिए आशीष जी, एक
उन्होंने कहा कि बढ़ चढ़ के जो है सवाल उठाना चाहिए, हमारा फर्ज है। उन्होंने फर्ज एहसास दिला दिया फर्ज का।
मध्य प्रदेश
अब मेरे अंदर से एहसास है तो मैंने राजस्थान का पूछ लिया, अब उस पर वो कह रही कि नहीं उसके लिए जो है केंद्र में सरकार कौन है।
मध्य प्रदेश पे पूछ लीजिए, मध्य प्रदेश पे, मध्य प्रदेश।
जरा इसका ये मुझे जरा समझाइएगा सिनेरियो, ये मुझे समझ में नहीं आया।
देखिए, मैं मुझे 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 ऐसा लगता है कि सुधा जी अभी भी चुनाव लड़ रही हैं शायद, इसलिए बहुत जोश खरोश में जो है आप पत्रकारों पर भी जो है वो हमला कर रही हैं। मेरा इतना कहना है सुधा जी, आपका नेतृत्व अगर सक्षम है तो आपका संगठन भी आगे बढ़ेगा और आपके आपका सत्ता भी स्थिर रहेगी। लेकिन छत्तीसगढ़ में हमको पिछली बार चुनाव में मात्र पंद्रह सीटें मिली थी और आप जो एग्जिट पोल, अगर हम एग्जिट पोल की हम बात करें तो वो हमको छत्तीस से पैंतालीस तक जो है सीटें दे रही है, छियालीस सीटें भी दे रही है, कहीं पे पचास सीटें भी दे रहा है। तो आपकी स्थिति जो जगह पे आप बहुत मजबूत मानी जा रही थी कि छत्तीसगढ़ में आप रिपीट कर रही हो, भारी बहुमत से जीत रही हैं, वहां पे भी भाजपा ने आपको कांटे की टक्कर दे दी है। कोई कोई भरोसा नहीं है कि आप जो है वहां पे चारों खाने चेत हो जाए।
इसीलिए मैंने प्रश्न पूछा है भाई, इसीलिए मैंने प्रश्न पूछा है कि मध्य प्रदेश के बालाघाट में क्या आप हर जगह यही कर रहे हैं, वही तो हम पूछ रहे हैं।
रही बात नेतृत्व की, मैं सुधा जी आप सुन बोल मुझे बोलने का अवसर दीजिए, मैं मुझे
नहीं देखिए सुधा जी बीच में नहीं,
भाई आपने मेरे प्रश्न का उत्तर दिया ही नहीं।
बोलने का अवसर दीजिए, मुझे
सुधा जी बीच में नहीं, आलोक जी
अरे आशीष जी नहीं
मैं आपका सम्मान
कंप्लीट करिए।
नहीं,
ठीक है ठीक है ठीक है
करता हूँ। मुझे अरे मैं आपका
आशीष जी पहले ही मेरी बात नहीं
सुधा जी,
सम्मान करता हूँ, कम से कम मेरे मेरे
नहीं
सुधा जी सुधा जी सुन
विषय मुझे मेरा जब
मेरे
लीजिए सुन लीजिए
समय है तो मुझे बोलने दीजिए।
नहीं नहीं आशीष जी मेरे प्रश्न
आप अपने विषय अपना विषय अपने समय पर रख
सुधा जी
का उत्तर
लीजिएगा,
सुधा जी
नहीं आया।
थोड़ा सभ्यता तो दिखा दीजिए।
ऐसा तो नहीं है कि मैं मौका नहीं दे रहा हूं, बोलने दीजिए फिर मैं आप पे आऊंगा सुधा जी।
मुझे लगता है कि कांग्रेस बड़ी सभ्यता दिखाएगी।
हम्म
नहीं नहीं प्रश्न का उत्तर नहीं आएगा तो बोलना पड़ेगा।
देख देखिए ये लगातार वही बात है ना कि मैं जो बोल रहा हूं वही सही है, बाकी कोई तथ्य नहीं है।
हाँ हाँ आप आएगा, आप आप पे मैं आऊंगा। आलोक जी जल्दी से कंप्लीट करिए, ठीक है। नहीं ठीक है आलोक जी जल्दी से कम
और यह प्रवक्ता तभी करता है जब उसके बाद तथ्य नहीं होते हैं।
मध्य प्रदेश बालाघाट में क्या हुआ?
नहीं आलोक जी
तथ्यों के आधार पर जो बात
अरे बस
जल्दी से कंप्लीट,
करने वाला होता है वो अपनी बारी का इंतजार करता है और तथ्यों के आधार पर दूसरे को बेनकाब कर देता है। तो सुधा जी जो प्रयास कर रही है लगातार एक दूसरे के ऊपर बोल करके अपना प्रभाव दिखाने की, यह गलत परिपाटी है, ऐसा नहीं करना चाहिए मेरी बहन।
ठीक है डिबेट पे आइए सर।
आपको अपनी बारे में बात करिएगा।
ठीक है सर डिबेट पे आइए। हाँ
जहां तक की बात है राजस्थान की और मध्य प्रदेश की, राजस्थान और मध्य प्रदेश में कांग्रेस ने कहा था कि भाजपा कहीं दिखाई नहीं पड़ेगी, मध्य प्रदेश में हम जो है भाजपा को उखाड़ के फेंक रहे हैं।
हम्म
उल्टा हालत यह हो गई है कि वहां पर आपसी लड़ाई के चक्कर में और आपके नकारेपन में, क्योंकि नेतृत्व आपका नकारा है, इसकी वजह से वहां पे मध्य प्रदेश में जहां पर हम बीस वर्षों से सत्ता में हैं, आप फिर आप जो है इस बार जो है दो तिहाई बहुमत से भाजपा वहां पे आने जा रही है, आपकी वहां पर हैसियत पचास सीटों के अंदर सिमटने जा रही है।
सुधा जी ठीक है सर, आपने आ, आप आपने सवाल उठाया है,
सुधा बहन आप
आशीष जी
सुधा जी अब जवाब
देख लीजिए सर,
एक
जवाब ले लेते सुधा जी से।
ये एग्जिट पोल देख लीजिए, ये कोई ओपिनियन पोल नहीं है।
हाँ सुधा जी जवाब दीजिए, आपके नेतृत्व पर सवाल है।
हाँ बिल्कुल नहीं, मैं नेतृत्व पे नहीं, इनके नेतृत्व पे है कि मैं जब बालाघाट का प्रश्न उठाया कि क्या पता आप
लोग ऐसे हर जगह कर रहे हो तो कोई जवाब नहीं आया, उल्टा प्रश्न आ रहा है, हमारे संगठन पे सवाल उठ रहा है, मुझ पे सवाल उठ रहा है। अरे कम से कम आप अगर सच्चे हैं, आपने कहा ना हम सच्चे होंगे, संगठन साथ में होगा, नेता साथ में होगा, तो पूछ तो रही हूँ कि कलेक्टर को क्यों निलंबित करना पड़ा? अगर आप लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं तो बालाघाट की घटना कैसे हुई, वहां के कलेक्टर को क्यों निलंबित करना पड़ा, वो तो हमारे संज्ञान में आ गया। लेकिन जहां संज्ञान में नहीं आया है, मेरा प्रश्न आज भी वही है, मैं पूछूंगी क्या राजस्थान में ऐसी घटना मिली आपको? नहीं दिख रही है, लेकिन क्या पता आप लोग कर रहे हो, क्या छत्तीसगढ़ में ही कर रहे हो कि एग्जिट पोल में बंगाल में आप जीत रहे थे, नहीं जीते? तो मैं भी वही कह रही हूँ कि हो सकता है हम सब जगह जीत रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद आपने बालाघाट पे कोई बात नहीं की, राजस्थान पे आ गए, हमारे संगठन पे आ गए, मुझ पे आ गए, कांग्रेस पे आ गए। अरे भाजपा पे आइए, आप चुनाव आयोग पर आइए।
यानी आपने मान लिया कि आप हार रही हैं,
नहीं, हम क्यों हार, आप लोग हार रहे हैं, तभी बेईमानी कर रहे हैं, तभी तो कलेक्टर को निलंबित।
आपने ये मान लिया ना कि आप हार रहे, तभी आप चुनाव आयोग और और तमाम चीजों पर चली गई हैं।
अरे अरे आप सुनिए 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 भाई भाई सुनिए, बालाघाट पे उत्तर दीजिए पहले, बाद में मुझ पे आइएगा। आपने उत्तर नहीं दिया कि आपके कलेक्टर को, आप उस प्रदेश के कलेक्टर को किसी जिले बालाघाट में कैसे निलंबित करना पड़ा, कैसे ये इतनी बड़ी मिस्टेक कैसे हो गई। इसका मतलब ये हम जान गए हैं तो हम प्रश्न पूछ रहे हैं, जहां हम नहीं जान पाए वहां आप लोग कर रहे होंगे।
अच्छा अच्छा मैं बता देता हूं आपको सुधा जी, सुधा जी लोकतंत्र में सुनिए, मैं बता रहा हूं, लोकतंत्र में जनता सबसे बड़ी जज होती है और जनता की अदालत में आपकी पार्टी भी गई है और भारतीय जनता पार्टी भी गई है, इसलिए अब बहस की कोई गुंजाइश रह नहीं गई है।
आप आप जनता के दिए गए मत पेटिका के साथ तो कर रहे हैं बेईमानी।
मुझे लगता है कि अभी जो निर्णय तीन तारीख को आएगा और एग्जिट पोल के हिसाब से भी अगर निर्णय को आप इसको मानती हैं सही, तो आप मध्य प्रदेश में कहीं आप है नहीं, आपका सफाया हो चुका है और राजस्थान में
फिर वही बात, आप जनता के मतों के साथ ही तो खिलवाड़ कर रहे हैं, यही तो प्रश्न है। आशीष जी, आप अगर सच में, आपने मुझे टोका था, आशीष जी मुझे
ठीक है
आपको
आपने टोका था
आलोक
जनता ने बुरी तरह
कि मैं
जी, आलोक जी सुन लेते हैं।
से नकारा है।
टोक रही हूँ, मुझे प्रश्न का उत्तर चाहिए।
हाँ मैम, आलोक जी
मैं
उनके प्रश्न का उत्तर दे दीजिए आप।
हाँ हाँ मैं मैं प्रश्न का उत्तर दे देता हूं फिर सुधा जी को।
हम्म
मैंने कहा सुधा जी, हाँ मैं मैं बता देता हूं। देखिए सुधा जी, जनता से बड़ा कोई जज नहीं है लोकतंत्र के अंदर, और लोकतंत्र के जनता की अदालत में आप भी खड़ी हैं और हम भी खड़ी हैं।
भैया, जनता के ही मतदान, सुनिए प्लीज प्लीज, नहीं नहीं नहीं, आप जनता के दिए, आशीष जी को समझा दीजिए मेरा प्रश्न क्या था।
हमारा अगर हमारा कार्य जनता को पसंद नहीं आएगा और जनता हमारे किसी कार्य पर आपत्ति जताएगी तो हमको हरा देगी।
आशीष जी प्लीज, आपसे रिक्वेस्ट है, आशीष जी, आशीष जी, नहीं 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 नहीं, मैं आपको नहीं बोलने दूंगी भाई, सुनिए मेरी
लेकिन मैं तो देख रहा हूं कि यहां पर तो कांग्रेस हार रही है। जिस कांग्रेस ने षड्यंत्र करके आरोप लगाए,
हम्म
बात, नहीं नहीं नहीं, सुनिए आशीष जी, मुझे एक मिनट बोलने का मौका दीजिए।
जिस कांग्रेस ने षड्यंत्र करके जो है एक तरीके से कई मामलों को छुपाने का और बढ़ाने और घटाने का प्रयास किया,
ठीक
इस तरह से झूठ बोली हुई बात को मैं नहीं सुन सकती हूँ।
उस कांग्रेस के नेतृत्व का सफाया हो गया है।
ठीक है,
नहीं नहीं, मेरा प्रश्न आशीष जी एक लाइन, आशीष जी एक लाइन मुझे बोलने दीजिएगा।
क्या कारण था कि राहुल गांधी की सभाओं को वहां के नेताओं ने मना कर दिया? आखिर आपका नेता इतना नकारा कैसे हो गया
ठीक ठीक है, आप दोनों
आशीष जी,
कि उसको वहां का प्रदेश का
पे आएंगे आएंगे
आशीष
नेतृत्व कह रहा है कि
नहीं बड़ा
जी एक लाइन में
हमारे यहाँ
अफसोस, बहुत बुरा
बोलना चाहूंगी।
मत आइए, हाथ जोड़ रहा है,
लगता है। नहीं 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 ठीक है सर,
आशीष जी,
प्रदेश का नेतृत्व कह रहा है सभा मत करिए हमारे यहाँ।
आलोक जी और सुधा जी आप दोनों से विनती है, बड़ा बहुत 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 अजीब लगता है कि हम एग्जिट पोल की जगह ना रह के कहीं और जाते जा रहे हैं।
आशीष जी बस एक लाइन बोलूंगी मैं, आप बहुत नहीं नहीं आशीष भाई, आशीष जी एक लाइन बोलना चाहूंगी, रिक्वेस्ट है आपसे।
समाजवादी पार्टी हमारे साथ प्रवक्ता जुड़े हुए, उनका भी रुख कर लेते हैं। धर्मेंद्र यादव जी, इतना प्यार जो है आ, इन I N D I गठबंधन से जो है वो देखने को मिल रहा है एग्जिट पोल के बाद, एग्जिट पोल से पहले इतना प्यार क्यों नहीं था? मुझे लग रहा है इशारा काफी होगा आपके लिए।
आशीष आशीष जी, आलोक जी लोकतंत्र की बात कर रहे हैं, मतलब ये तो हास्यास्पद चीजें हो गई हैं।
हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी के लोग दोगलेपन में कैसे पी एच डी कर लेते हैं उसका मुजाहरा पेश कर रहे हैं हमारे लोग। भाई आप बताइए, महाराष्ट्र में किसने जनादेश दिया था, किसको दिया था?
हम्म हम्म
आपने बताइए बिहार में किसने जनादेश दिया था, किसको दिया था?
हम्म
आप बताइए मध्य प्रदेश में जनादेश किसने दिया था, किसको दिया था?
भारतीय जनता पार्टी को और शिवसेना को मिल दिया था और बहुमत की सरकार आई थी।
अरे सुनिए पहले, अब सुनिए, अब क्यों मिर्ची मत लगे, मिर्ची मत लगे।
शिवसेना टूट के चली गई अलग से, लेकिन बहुमत हमको मिला था, उसमें हाईजैक किया था कांग्रेस ने और शिवसेना ने मिलकर के।
अरे सुनो तो, दोगलापन करोगे तो सुनना पड़ेगा। अब सुनो मेरी बात
ठीक, आलोक
इसलिए
आलोक जी, अब अभी
जी आपका
इसलिए आपका बात यही गलत
अभी शिष्टाचार सिखा
आलोक जी आप
होता है।
रहे थे, अभी अभी आप कांग्रेस को शिष्टाचार सिखा रहे थे।
जवाब दीजिएगा, सुन लेते ना, आप मौका दूंगा।
अब देखिए, मैं दोगलेपन की पी एच डी की दूसरी मिसाल, अभी ये कांग्रेस, सुनिए मेरी बात सुनिए आशीष जी सुनिए, अभी अब अभी सुधा जी को ये शिष्टाचार सिखा रहे
हाँ नहीं ठीक है, धर्मेंद्र जी बोलिए। नहीं नहीं नहीं, बार बार देखिए, नहीं यार इस तरह से मत करिए धर्मेंद्र जी, जवाब दीजिए। हाँ ठीक है,
देखिए शब्दों का प्रयोग सही करिए, नहीं तो बहुत सारे शब्द हैं अगले शब्दों के लिए,
थे और मुझे बोलने नहीं दे रहे हैं। सुन, अरे नहीं
नहीं नहीं नहीं
अभी बोलूंगा तो आपके
नहीं नहीं बिल्कुल,
बिल्कुल भी नहीं धर्मेंद्र यादव जी, नहीं,
शब्द घूमेंगे। फिर
अरे बिल्कुल
आप दोनों से विनती है, रिक्वेस्ट कर रहा हूं,
अपने नेता को अगर आप गाली दिलवाना
सुनिए सुनिए
बिल्कुल गरिमा का ध्यान रखिए।
चाहते हैं तो शब्दों का प्रयोग संभल के करिए।
सुनिए सुनिए सुनिए, देखिए आप हार रहे हैं तो आप कुछ भी
धर्मेंद्र यादव जी और आलोक जी, आप दोनों से विनती कर रहा हूं।
आप जैसे प्रवक्ता अपने नेता की बेइज्जती कराते हैं, आप मजबूर करते हैं दूसरी पार्टी का प्रवक्ता आपके नेता को जो है अपशब्द कहे, इसलिए शब्दों का प्रयोग ठीक से करिएगा।
कर सकते हैं। देखिए हारा हुआ व्यक्ति गाली दे दे कोई बात नहीं, हारा हुआ व्यक्ति अगर गाली दे रहा है, सुन सुन लीजिए, हारा हुआ व्यक्ति हार का, देखिए हार का खींच आपके चेहरे पे दिखाई दे रहा है, आप गाली भी दे सकते हैं क्योंकि आप इतने पावरफुल हैं।
हम्म हम्म हम्म
मीडिया में बैठे किसी को गाली दे दीजिए, आपके पास ई डी है, सी बी आई है, कहीं भी जान ले जाके कर दीजिए, वो, वो इससे लोकतंत्र नहीं चलता है।
हम्म
आप मुस्कुरा देंगे इसका मतलब ये नहीं कि आप कुटिल नहीं है। ये बात पूरा देश, ये राष्ट्रीय चैनल है आपका देख रहा है।
आप अपनी बात धर्मेंद्र जी आप कंप्लीट कर लीजिए। हाँ हाँ धर्मेंद्र जी, हाँ।
मैं आपको बता रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से पांचों राज्यों में चुनाव हारेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म
और मध्य प्रदेश में समाजवादी पार्टी की भूमिका भी रहेगी सरकार बनाने में, भी मैं आपको बता दे रहा हूँ।
हम्म कैसे?
तो आज भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी जो दस सालों में केंद्र की जो विफलता है, जनता उसको देख रही है।
हाँ
आप सोचो कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है।
नहीं नहीं जरा नहीं ये जरा समझाएगा वो मध्य प्रदेश में, नहीं थोड़ा सा धर्मेंद्र जी, मध्य प्रदेश में कैसे समाजवादी पार्टी की भूमिका रहेगी?
आप रोजगार के मामले में आपने क्या किया? मध्य प्रदेश में समाजवादी पार्टी कम से कम छह से सात सीटें जीतेगी और सरकार बनाने के लिए छह सात सीटों की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि वहां पे मामला लगभग फिफ्टी फिफ्टी का है।
हम्म हम्म
तो मध्य प्रदेश में समाजवादी पार्टी की भूमिका सरकार बनाने में होगी।
हम्म हम्म
असली बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी के जो खोखलापन है दस सालों का, केंद्र सरकार का खासकर, ये बात लोगों के मन में पहुंच गई है।
हाँ
और जो इनका नेतृत्व विहीन, भारतीय जनता पार्टी का जो नेतृत्व का संकट था मध्य प्रदेश और राजस्थान में, जब आपका नेतृत्व ही नहीं है तो लोग वोट कैसे देंगे, मुझे बताइए।
हाँ हम्म नहीं ठीक है धर्मेंद्र जी, ये ये
किसी एक चेहरे को तो बताना पड़ेगा ना। अब इनके पार्टी में ले देके दो लोग बचे हैं, भारतीय जनता पार्टी के पार्टी में ले देके मोदी जी बच गए हैं और एक अमित शाह बच गए हैं, इसके अलावा उनके पास कुछ है नहीं।
हाँ हम्म हम्म
अब मोदी जी क्या करते हैं, मोदी जी इतने पावरफुल हैं कि दो आदमियों के लिए पूरे देश से लड़ जाते हैं।
हम्म
उनका साहस देखिए कि दो आदमियों को फायदा पहुंचाने के लिए सौ करोड़ किसानों को जमीन पे खड़ा कर दिया।
हम्म हम्म
एक साल तक आप समझो कि एक साल तक आंदोलन करते रहे वो लोग, उनको ऐसा छला ऐसा छला, बोला कि भैया ऐसा हम आपको एम एस पी दे देंगे, आप यहाँ से उठ जाइए।
हम्म हम्म हम्म
अब जब वो उठ गए तो एम एस पी नहीं दे रहे हैं। तो जो सौ करोड़ किसानों को धोखा दे सकता है, लोगों को, युवाओं को बोले थे हम दो करोड़ रोजगार एक साल में देंगे, दस साल होने को है, बीस करोड़ रोजगार देना था।
हम्म
अब आलोक जी बैठे हुए हैं, इनके पास आंकड़ा होगा, बताएं बीस करोड़ में कितना दे दिया इन लोगों ने।
तो ठीक है धर्मेंद्र जी, मैं समझ गया, धर्मेंद्र जी मैं समझ गया।
ठीक है, इसके अलावा महंगाई पे क्या बात करेंगे?
मेरा सवाल शायद आप समझ नहीं पाए या मैं नहीं समझ पा रहा हूं कि आप क्या कहना चाह रहे हैं, तो थोड़ा एक सिंपल सेंटेंस में समझने की कोशिश करूंगा आपसे और सिंपल जवाब दीजिएगा कि अगर उत्तर प्रदेश की बात की जाए, जिस तरह से एग्जिट पोल आप देख रहे हैं, जिस तरह से आप उत्साहित हैं, कांग्रेस उत्साहित है, बीजेपी भी उत्साहित है, अगर उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो क्या I N D I गठबंधन को लेकर जो चर्चाएं तेज हैं, समाजवादी पार्टी का जो रुख रहा है अभी तक, वो बदलता हुआ नजर आएगा उत्तर प्रदेश के लिहाज से?
नहीं देखिए आशीष जी, गठबंधन अभी इंडिया का है और हम पी डी ए के साथ लेकर के उत्तर प्रदेश में अपनी मजबूत दावेदारी, मजबूत स्थिति को बनाए रखें।
हम्म हम्म
और हमारी जो स्थिति उत्तर प्रदेश में है उस स्थिति में बाकी पार्टियों को हमें सपोर्ट करने की आवश्यकता है अगर भारतीय जनता पार्टी को रोकना है, क्योंकि उत्तर प्रदेश अगर रुक गया उसके बाद भारतीय जनता पार्टी
हम्म कांग्रेस तो कह रही कि वो कांग्रेस तो कह रही कि वो तय करेंगे,
नहीं, तय तो हो, तय तो होगा ही, ऐसा तो है नहीं कांग्रेस भी तय करेगी, हम भी तय करेंगे।
कौन करेगा? सुधा जी, सुधा जी कौन तय करेगा?
जी, किस बात के तय करने की बात हो रही है?
जी ये
हम इंडिया गठबंधन, हाँ मैं मैं बताती हूँ, मैंने प्रश्न सुना है आपका।
हाँ, हाँ हाँ
तो हम गठबंधन में हैं, सपा अपना चुनाव लड़ रही है, हम अपना चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म
कैसी स्थितियां होती हैं उसके हिसाब से बैठ के बात चर्चा उस पर होगी, इस पे अभी बहस नहीं चल रही है।
हम्म
लेकिन आशीष जी, मैं आपसे तब भी रिक्वेस्ट किया था, मैं मैं प्लीज एक लाइन
नहीं ठीक है सुधा जी, आपने बिल्कुल बिल्कुल सही कहा। आप डिरेल होती हैं डिबेट से, मैं कुछ नहीं कहता हूं। मैंने एक एग्जाम्पल दिया है, उसको आप कहने कि इससे संबंध नहीं।
नहीं आशीष जी, मैंने मैंने कहा नहीं नहीं सुनिए,
मैंने यही तो पूछा कि भैया एग्जिट पोल जो आपने वहां का देखा उसके मुताबिक तो समाजवादी पार्टी कह रही कि हम पूरा हाथ बांह फैला के खड़े रहेंगे और जो है मध्य प्रदेश में मदद करेंगे। तो मैंने उसी से रिलेट किया कि उत्तर प्रदेश में कैसे ये जो प्यार जो है देखने को मिलेगा, यही तो पूछा मैडम।
नहीं प्यार ही मिलेगा देखने को आशीष जी, चूंकि वो हम्म बता रही हूँ कैसे मिलेगा।
कैसे? वही तो सवाल तो यही है ना मैडम। जी
अभी आ, मेरी बातों पे होते हुए जब मैंने पूछा था, हमारे आलोक भाई आ, ने जो उत्तर दिया था, मैं हाँ हाँ बिल्कुल हाँ, तो आलोक भाई ने कहा था कि जनता के अदालत में खड़े हैं।
सुन रहे हैं, सुन रहे हैं, वो आपको सुन रहे हैं, आप बोलिए। हाँ हम्म
मेरा प्रश्न यही था कि जब जनता के दिए गए मत की पेटिका इस तरह से खोल दी जाती है तो अदालत कहाँ से काम करेगी, कैसे काम करेगी?
हम्म हम्म
एक जगह देखा हमने, मेरा प्रश्न वही रहेगा क्योंकि जब से हमने वो घटना देखी है, संज्ञान में आया है, इस बात का डर है कि जनता ने जो मत दिया उसके साथ खिलवाड़ करने की जो इनकी साजिश है वो कहीं हमारे पक्ष में बुरा ना हो जाए।
हम्म
ये तो कर रहे हैं ना, एक घटना दिख गई है।
हम्म हम्म
और आशीष जी, मैं बार बार इस प्रश्न को इसलिए उठा रही हूँ कि एक घटना दिख गई है और जो नहीं दिख रही है उसके बारे में कैसे हम कह पाएंगे?
हम्म हम्म हम्म
सब लोग कहने लगेंगे कि हारे जीते, हारे तो ये उस पे दोष देंगे, जीते तो खुद पे दोष देंगे।
हम्म
भाई मतदान अदालत जनता की हो चुकी है, वोट पड़ चुका है, लेकिन जिनके संरक्षण में सब कुछ है उसी के बारे में ऐसी चीजें हो रही हैं।
हम्म हम्म हम्म
और मेरा सीधा प्रश्न है कि अगर कलेक्टर निलंबित हो रहा है, ऐसे कोई कलेक्टर निलंबित नहीं होता है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ।
हम्म हम्म हम्म
कलेक्टर को निलंबित क्यों करना पड़ा, ये पहले प्रश्न का उत्तर।
हम्म
दूसरा कि अगर एक जगह हुआ तो कैसे ये चुनाव आयोग और भारत सरकार कैसे इस बात से सभी राज्य के लोगों को और जनता को इस बात का ढांढस दिलाएगी कि कहीं और नहीं हुआ है?
हम्म हम्म
मेरा यही प्रश्न है ना। एग्जिट पोल क्या दिखा रहा है मैं मानती हूँ, लेकिन क्या पता एग्जिट पोल जो दिखा रहा है इनके इस कारनामे से एग्जिट पोल भी झूठा हो जाए, क्योंकि ये लोग तो कुछ भी कर देंगे तो गड़बड़ी हो जाएगी।
हम्म आलोक जी ठीक है, आपने सवाल पूछ लिया, ठीक है सुधा जी, अब जवाब लेते हैं। आलोक जी जवाब।
देखिए देखिए मैं मैं विशुद्ध रूप से आंकड़ों पे बात करूंगा, तथ्यों पे बात करूंगा, मैं दाएं बाएं कहीं नहीं जाऊंगा।
हम्म
आपको याद होगा कि हम पूरा चुनाव पिछली बार हार गए थे, चाहे छत्तीसगढ़ हो, राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो।
हम्म हम्म
लेकिन उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, दो हज़ार अठारह का असेंबली इलेक्शन में मध्य प्रदेश में हमको इकतालीस परसेंट वोट मिला था।
हम्म
और हम पीछे रह गए थे कांग्रेस से सीटों के मामले में।
हम्म
लेकिन वही जब हम दो हज़ार उन्नीस का इलेक्शन लड़ रहे थे और मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार थी, हमें अट्ठावन दशमलव चौवन five five four percent vote मिला और उनतीस में से अट्ठाईस सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत के ले गई, जबकि विधानसभा में
हम्म हम्म
किस प्रश्न का उत्तर है?
चुनाव हार गए थे।
हम्म
वहीं हम राजस्थान की बात करेंगे तो राजस्थान में हमको अड़तीस दशमलव सात सात प्रतिशत वोट विधानसभा में मिला था और हम चुनाव हार गए थे।
हम्म
और जनरल इलेक्शन दो हज़ार उन्नीस में हमको उनसठ दशमलव जीरो सात प्रतिशत वोट मिला और हम पच्चीस में से चौबीस सीटें जीत करके ले गए थे।
हम्म हम्म
कांग्रेस का तो वहां पे खाता भी नहीं खुल पाया था।
हम्म
आप ये किस प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं?
तीसरा इलेक्शन की बात करूंगा छत्तीसगढ़ की, जहां पर उनकी बहुत बहुमत की सरकार आई थी, हम पंद्रह सीटों पर पहुंच गए थे और पंद्रह सीटों पर रहते हुए भी हमें बत्तीस प्रतिशत वोट मिला था।
आ, आलोक जी, शायद सुधा जी का सवाल कुछ और था,
और जनरल इलेक्शन में दो हज़ार उन्नीस के हमें इक्यावन, देखिए पहले मैं मैं अपनी बात पूरी करूंगा, देखिए मैं सुधा जी का जवाब देने नहीं यहाँ पे आया हूं।
आप कंप्लीट, बिल्कुल बिल्कुल, आप बात
जनरल इलेक्शन में इक्यावन पॉइंट
यस, करेक्ट
नहीं, ठीक है।
इक्यावन पॉइंट फोर फोर प्रतिशत हमको वोट मिला
हम्म
करेक्ट।
और ग्यारह में से नौ सीटें हम जीत करके ले गए। जिस जहां पर बहुमत की सरकार इनकी थी वहां पर इनका दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में ये हासिल रहा।
हम्म हम्म हम्म
अगर राहुल गांधी एक फेल नेता है, मैं क्यों कहता हूं, कारण यह है कि दो चुनाव उन दो नेतृत्व में वो नेता बनकर चुनाव लड़ रहे हैं, दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस,
दर्शक समझ चुके हैं, दर्शक समझ चुके हैं कि आपके पास जवाब नहीं है। दर्शक समझ चुके हैं जवाब नहीं है।
हम्म
और दोनों चुनावों में
जब लोगों के पास जवाब नहीं होता है तो
हम्म
उनका वोट प्रतिशत जो है यहाँ इतना सीटें नहीं ले पाए, एक बार सैंतालीस सीटें पाए, एक बार बावन सीटें पाए।
इधर उधर की बातें होती हैं।
हम्म
लीडर ऑफ अपोजिशन जिताने की पोजीशन में भी कांग्रेस नहीं रही, जिस कांग्रेस ने इस देश के ऊपर पचपन वर्षों तक साथ दिया।
बस बस आलोक भाई, मैं समझ गई, दर्शक भी समझ गए, आशीष भाई भी समझ गए, लेकिन बोलेंगे नहीं, लेकिन सब समझ गए।
तो क्यों नहीं दिया? क्योंकि आपका नेता कि उसकी विश्वसनीयता खत्म हो गई है, झूठ बोलता है, झूठ बोलने के
आपके पास प्रश्न का उत्तर नहीं है, प्रश्न
नहीं देखिए सुधा
के आधार
का उत्तर नहीं है,
जी,
पर सुप्रीम कोर्ट से
झूठ
ठीक है,
डांट पड़ी है,
बोलना है,
नहीं ठीक है सुधा जी, ये ये
लिखित रूप से माफी मांगनी पड़ी है। तो जिस नेता की विश्वसनीयता झूठ बोलने में खत्म हो जाती है, जनता उसको उसी तरह से नजरिया
ठीक है,
और
दिखाती है।
ठीक है सुधा जी, आप
जिसकी
और दो हज़ार चौबीस में
ठीक है,
विश्वसनीयता मात्र झूठ
नरेंद्र मोदी
ठीक है, नहीं
बोलने की
के हाथों से
आलोक जी
हो उसका,
फिर पूरी तरीके से कांग्रेस हारने वाली है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है आलोक जी, ठीक है,
यू पी में आप मात्र आपकी एक लोकसभा सीट है और उत्तर और भारत में आप फिर एल ओ पी नहीं जिता पाएंगी।
ठीक है आलोक जी, आलोक जी ठीक है। सुधा जी आपको एक चीज क्लियर कर दूं कि यहां बैठा हूं, यहां किसी से नहीं डरता मैं। अगर मुझे लग रहा सवाल पूछना चाहिए तो मैं पूछूंगा, आप ये मत कहिए कि आशीष जी समझ गए और पूछ नहीं पा रहे हैं।
मैं आपको नहीं कह रही हूँ, ना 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 ना, नहीं नहीं, सुनिए आशीष जी, आशीष आशीष नहीं नहीं, मैंने ये नहीं बोला आशीष जी, नहीं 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 नहीं, आशीष जी, आशीष जी प्लीज, आशीष जी, आशीष जी।
आशीष जी समझ गए और सवाल पूछा है, तो ये आरोप मत लगाइए, ठीक है। अरविंद जय तिलक जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ जुड़े, उनका रुख कर लेते हैं। अरविंद जी, आ, जो मैं समझ पाया सुधा जी की बातों से वो ये कि वो कह तो रही कि एग्जिट पोल है, ठीक है, लेकिन एक डर की भावना जो मैं समझ पाया ये कि शायद जो ई वी एम को लेकर सवाल उठाए जाते हैं वो सवाल कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली सुधा जी पूछ रही हैं।
जी। अब देखिए, ये तो पॉलिटिकल मैटर हमेशा से रहा है, जब से दो हज़ार चौदह के बाद से ई वी एम को लेकर के ये सवाल उठता रहा है।
हम्म
और मजेदार बात यह कि जहां कांग्रेस जीत जाती है, विपक्ष जीत जाती है, तब ई वी एम पे चर्चा नहीं होती है।
हम्म
अगर भाजपा जीतती है तो ई वी एम पे चर्चा शुरू हो जाती है।
हम्म हम्म
यह पूरी तरह से ये निराधार है और कांग्रेस के भी कई नेता इस बात को स्वीकार चुके हैं कि इसका कोई मतलब नहीं है।
हम्म हम्म
दूसरी महत्वपूर्ण चीज की देखिए, दो तीन चीजों पर और हम लोग को ज्ञान ये गौर करना होगा। एक तो जो छत्तीसगढ़ का है, फिर आपका तेलंगाना का है, फिर मिजोरम का चुनाव है।
हम्म जी।
देखिए, छत्तीसगढ़ में जो सर्वे आ रहे हैं आठ दस सीटों का दोनों दलों के बीच अंतर दिखाया जा रहा है, लेकिन मेरा मानना है कि कम से कम अट्ठाईस सीटें ऐसी हैं जहां पे आपका गोंडवाना पार्टी लड़ रही है, आम आदमी पार्टी लड़ रही है, सर्व आदिवासी समाज, जहां बताया जा रहा है कि पाँच सौ से हजार मतों के अंतर से काफी कुछ बदल सकता है।
हम्म हम्म
तो ये बदलाव कांग्रेस के पक्ष में भी जा सकता है या भाजपा के पक्ष में भी जा सकता है। तो मेरा मानना है कि जो अंतर आठ दस सीटों का है उसमें काफी जो है फिर बदल हो सकता है।
हम्म ठीक है।
देखिए, इसमें जो सबसे अहम चीज है वो तेलंगाना का चुनाव भी है, उसको हम लोग यूं ही खारिज नहीं कर सकते कि वो साउथ का है और उसका एक अपना बड़ा नैरेटिव भी है।
हम्म जी। हम्म
कांग्रेस वहाँ जो है धीरे धीरे ही जो है बहुत तेजी से जो है अपना काम की है और जिस तरह से वहाँ पहले अध्यक्ष अपना बदली रेवंता रेड्डी को लाई है और जिस तरह कहा जाता है कि वो दक्षिण के कर्नाटक के डी के शिवकुमार के जैसा काम करते हैं, तो उन्होंने अपना काम किया है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन जो वहाँ की राजनीति जो है विशेष रूप से जो तेरह फीसदी मुसलमान हैं, इस बार कांग्रेस के तरफ उनका मूवमेंट हुआ है। कारण क्या है कि आपने देखा होगा कि जी एस टी के मसले पर, नोटबंदी के मसले पर, ये या आर्टिकल तीन सौ सत्तर के मसले पर वो जो के सी आर की जो सरकार थी वो भाजपा के साथ खड़ी नजर आई थी।
हम्म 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 ठीक, हाँ
और दूसरी तरफ तीन तलाक के मसले पर भी आपने देखा कि संसद से वो बहिर्गमन कर गई थी। तो ये जो मुस्लिम जमात के बीच जी जी।
ठीक है सर, ठीक है, समय बहुत कम है। मैं मैं चाह रहा हूं कि छोटी सी टिप्पणी जो है सभी से ले लिया जाए। आलोक अवस्थी जी, आपसे सबसे पहले समझना चाहेंगे कि अगर ये एग्जिट पोल हकीकत में तब्दील हो जाते हैं तो क्या उत्तर प्रदेश में इसका बड़ा असर पड़ेगा? क्या आपको गेम प्लान चेंज नहीं करना पड़ेगा?
देखिए, अगर आप उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में मुझसे सवाल पूछना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि दो हज़ार उन्नीस का जब चुनाव हुआ था तो सारे दल एक साथ मिलकर भाजपा के खिलाफ लड़े थे।
हम्म हम्म
उसमें समाजवादी पार्टी भी थी, बहुजन समाज पार्टी भी थी, कांग्रेस भी थी और लोकदल भी थी।
सर छोटा सा जवाब, समय बहुत कम है।
तो उसका टेस्ट हो चुका है और इस बार के चुनाव में उत्तर प्रदेश के अंदर बसपा अलग चुनाव लड़ रही है।
हाँ हाँ नहीं ठीक है, ठीक, हाँ बस छोटा सा जवाब आपसे चाहिए था, ज्यादा नहीं।
हाँ आशीष जी कुछ कह रहे हैं आप? हाँ, तो तो अभी अभी मैं इतना ही कहना चाहता हूं, इस बार हम अस्सी में से अस्सी सीटें जीतने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं और लगभग हम इन सबका सफाया करेंगे।
हम्म सुधा जी,
पिछले बार बहुजन समाज पार्टी का दो हज़ार चौदह में खाता भी नहीं खुल पाया था।
सुधा जी इससे एक मोटिवेशन आपको मिलने वाला है, एक धार मिलने वाली है उत्तर प्रदेश में भी।
कांग्रेस को हमने दो परसेंट वोट पर सीमित कर दिया है।
सुधा जी ठीक है, आलोक जी ले लिया, आलोक जी ठीक है, सुधा जी बोलिए जल्दी से, बहुत समय कम है।
राहुल गांधी चुनाव हार हार के जा चुके हैं।
जी आशीष जी, आशीष जी सबसे पहले बिल्कुल
एक धार मिलने वाली, एक कॉन्फिडेंस जरूर बढ़ेगा, कांग्रेस एक अच्छी लड़ाई लड़ती हुई नजर आ रही है, एक एग्जाम्पल।
जी जी आशीष जी बिल्कुल। और दूसरी चीज, मैंने आपको लेके कोई सवाल खड़ा नहीं किया था, उसके लिए अगर आपको लगा।
नहीं नहीं ठीक है मैडम, आगे बढ़ते, छो, एक छोटी सी टिप्पणी।
हाँ, दूसरी जी, जब प्रश्न का जवाब न मिल रहा हो तो हमें मालूम है कि लड़ाई हमें जनता के साथ मिलकर लड़नी है।
हम्म हम्म
जवाब नहीं मिला, सर ने भी बोल दिया कि हम ई वी एम की बात कर रहे हैं, जबकि मेरा प्रश्न बालाघाट के कमिश्नर के निलंबन पे था, मेरा कोई ई वी एम पे सवाल नहीं था।
हम्म ठीक है, धर्मेंद्र यादव जी ठीक है मैडम, आप छोटी सी टिप्पणी चाहिए थी।
तो जानबूझ के चूंकि हम आके
धर्मेंद्र यादव जी आ, चलिए धर्मेंद्र यादव जी हमारे साथ जुड़े थे, लेकिन आगे हाँ छोटी सी एक टिप्पणी धर्मेंद्र यादव जी, उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी इंडिया, इंडिया गठबंधन के साथ मोहब्बत करती हुई नजर आ रही है, खासकर इस आ, जो एग्जिट पोल आया उसके बाद, या बदल जाएगा रुख?
आशीष जी आ गए, आ गए आशीष जी। देखिए आलोक जी की बौखलाहट आपके चैनल के माध्यम से पूरा देश देख रहा है कि इनके हार का, इनको हार सता रही है कि अब हारेंगे हम, और आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी को जनता आने वाले समय में बिल, बिल्कुल सुनिए।
सर सवाल समाजवादी पार्टी का यही दिक्कत है, मैंने आपसे जितने सवाल पूछे कोई सीधा जवाब नहीं मिला। फिलहाल ठीक है, हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपने आ, बात रखने के लिए आप सभी मेहमानों का बेहद शुक्रिया। तो एग्जिट पोल के साथ कई सवाल सियासी फिजा में तैरने लगे हैं कि आखिर इस एग्जिट पोल का उत्तर प्रदेश की सियासत पर कितना असर पड़ेगा। खैर, एग्जिट पोल हर चुनाव परिणाम से पहले आते, कभी बिल्कुल उलट तो कभी सटीक भविष्यवाणी कर देते हैं।